हाँ जी, चलिए एक और पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं सर। क्या पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं सर? हम फिर से चार्ट बनाएंगे यहाँ पे अलग-अलग, और अलग-अलग पॉइंट में काफ़ी सारे पॉइंट है। सबसे पहले तो यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन ने क्या पूछा है सर। इलिस्ट्रेशन आपके बुक का है, break even chart draw करना है, show the effect of the following, मतलब क्या इफेक्ट होगा अगर हमारा फिक्स कॉस्ट कम हो जाए तो चार्ट पे क्या फर्क पड़ेगा, अगर हमारा डिक्रीज वेरिएबल कॉस्ट हो जाए तो चार्ट पे क्या फर्क पड़ेगा हमारा, और इंक्रीज सेलिंग प्राइस हो जाए और इंक्रीज सेल्स वॉल्यूम हो जाए तो क्या फर्क पड़ेगा। सबसे पहले तो हम इसके ना क्वेश्चंस के हिसाब से हर किसी का नए वाला ब्रेक इवन पॉइंट निकाल लेंगे हम, ठीक है। पहला पॉइंट सर, हमें एफसी पता है, पहले नॉर्मल विदाउट अफेक्टिंग एफसी पता है सर, एफसी दे रखा है हमें पाँच हज़ार। सर सेल्स पता है सर, सेल्स दे रखा है, सेलिंग प्राइस भी और सेल्स वॉल्यूम भी है, तो सेलिंग प्राइस आपका है और सेल्स वॉल्यूम है, तो आप इजीली बोल सकते हो सर ये होगा बीस हज़ार। और वीसी पता है सर, वीसी भी आपको दे रखा है किसमें, दस रुपये यूनिट है और वॉल्यूम आपका ये है, तो कितने आ जाएगा इंटू करोगे तो सर दस हज़ार। इतना तो समझ ही गए होगे आप। इसको माइनस करेंगे तो सर आ जाएगा कंट्रीब्यूशन, मैं यही करके दिखा रहा हूँ ना आपको, करेक्ट, कंट्रीब्यूशन आ गया। अब हमें सबसे पहले तो ब्रेक इवन चार्ट यानी ब्रेक इवन पॉइंट निकाल लेते हैं। तो sir break even point that is क्या होगा हमारा, fix cost divided by PVR. Sir fix cost कितने का है सर, फिक्स कॉस्ट है, और पीवीआर क्या है जीरो पॉइंट, हमारा पीवीआर तो निकाला नहीं है, तो हम पीवीआर इधर निकाल लेते हैं। PVR is equal to sales contribution divided by sales होगा ना, तो पीवीआर कंट्रीब्यूशन हमें पता चल गया और सेल्स भी पता ही था। कंट्रीब्यूशन सर हमारे पास था दस हज़ार, सेल्स है बीस हज़ार, इंटू में सौ से गुना करिए आप तो क्या आ जाएगा, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल और दो सौ पाँच, फिफ्टी परसेंट। सर फिफ्टी परसेंट आ गया, तो यहाँ पे रख देंगे हम फिफ्टी ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो ये आ जाएगा हमारा, ओ माय गॉड बीस हज़ार ही सही रखा है ना। अरे नहीं नहीं जी नहीं, मैं सोचूं ये दोनों सेम कैसे आ गया। यहाँ पे फिक्स कॉस्ट तो कुछ और है, पाँच हज़ार। तो पाँच हज़ार पॉइंट फाइव करेंगे तो डबल हो जाएगा दस हज़ार, क्योंकि एफ सी पाँच हज़ार है ना, पाँच हज़ार डिवाइडेड बाई पॉइंट फाइव दस हज़ार, पाँच हज़ार डिवाइडेड बाई पॉइंट फाइव दस हज़ार एग्जैक्टली। वही कहूँ कैलकुलेटर पे कैसे गलत आ गया भाई, जिसको समझ में नहीं आए कमेंट में ज़रूर बता दें, ठीक है ना, कमेंट में बताइएगा। और चैनल को तो पता है क्या करना है आपको, लाइक शेयर सब्सक्राइब और अच्छे से पढ़ना। मैं पूरा सॉल्यूशन कराने वाला हूँ, पूरा का पूरा मैं कराने वाला हूँ किस आपका क्या एम एन अरोड़ा, और फिर पेपर वगैरह सॉल्व इजीली आपसे हो जाएंगे। मेरी कोशिश है पहले तो मैं एम एन अरोड़ा पूरी बुक ख़त्म कर दूँ आपकी, फिर हम आगे चलेंगे। ओके ओके सर, ठीक है। अब आ जाते हैं सर पॉइंट नंबर वन का जवाब देने। कहता है अगर डिक्रीज हो जाए सेल्स टेन परसेंट तो सर break even पॉइंट तब पता ही क्या होगा। अगर ब्रेक, पहले तो हम हर जगह सॉल्व करेंगे क्वेश्चन के साथ साथ ही। पहले नॉर्मल है हमारा, ये देखिए क्वेश्चन के साथ साथ ही सॉल्व कर लेते हैं। मैंने चार्ट थोड़ा सा मैंने कह लो अच्छे से बन जाए इसलिए थोड़ा सा काम चोरी बोल लो आप। हमारा एफसी जो है वो डिक्रीज हो रहा है टेन परसेंट से, तो न्यू एफसी जो होगा ना वो होगा पैंतालीस सौ रुपये। क्लियर? तो अब न्यू break even पॉइंट भी निकलेगा। पीछे वाले क्वेश्चन में देखो, इसी क्वेश्चन को हम आगे करेंगे पहले पॉइंट के लिए। तो यहाँ पे break even पॉइंट न्यू आ जाएगा सर, break even पॉइंट आ जाएगा पैंतालीस सौ रुपये और डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा पीवीआर। पीवीआर क्या निकाला था सर हमने zero point five, that is नौ हज़ार। न्यू break even पॉइंट क्या आ गया हमारा नौ हज़ार। अब फिक्स कॉस्ट के घटने की वजह से हमारा फर्क क्या पड़ा है सर, एक तो टीसी भी हमारा क्या होगा डाउन हो जाएगा, और एफसी तो हमारा क्या हुआ डाउन हुआ ही हुआ। ठीक है, चलिए ग्राफ में देखते हैं। एक मैंने ये ग्राफ बना लिया आपके सामने, मैंने कहा थोड़ा काम चोरी है इसी के ऊपर, पर मैं ड्रॉ करके दिखाऊंगा, इतनी ज़्यादा नहीं करूंगा। हम्म चलिए सर, अब नीचे देखिए क्या लिखा है, यूनिट। हमेशा नीचे रखना है आपको यूनिट। होपफुली आपको विजुलाइज होगा, देख लेते हैं। यस सर है विजुलाइज। नीचे क्या है सर, यूनिट है, और इधर क्या है, कॉस्ट और रेवेन्यू, यानी सेल्स। रेवेन्यू मतलब सेल्स है।
अगेन हमारा अगर मैं बात करूं सेल्स का, तो सेल्स तो सर यहीं से स्टार्ट हो जाता है हमारा। सेल्स ना सर यहीं से स्टार्ट होता है, तो सेल्स की लाइन ये रही, रेड लाइन मैंने डाल दी, सेल्स है, कोई नहीं रोक सकता इसको। सर इतनी ऊपर क्यों? क्योंकि देखो मैंने चार आठ बारह सोलह बीस और टोटल सेल्स क्वेश्चन में देखोगे तो टोटल सेल्स हमारा कहाँ गया, सेल्स सेल्स कहाँ गया सर? ओहो सर क्वेश्चन में अगर आप सेल्स की बात करोगे ना तो दस हज़ार तो यूनिट थे और बीस रुपए का एक है, तो टोटल सेल्स बीस हज़ार है, तो ये वाली लाइन तो बीस हज़ार ही लेना नहीं पड़ेगी ना, तो बीस हज़ार ले गए, चार आठ दस। अब बच्चे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर हमें कैसे पता चलेगा चार आठ का रखना है, जो मर्जी रखिए आप, आंसर सेम आएगा आपका, ठीक है ना। मैं चाहूँ तो यहाँ पे रख सकता हूँ दो चार छः आठ दस बारह, मैं चाहूँ तो एक दो तीन चार, तो इतना रखिए। मैं चाहूँ तो पाँच दस पंद्रह बीस भी कर सकता हूँ, ठीक है। और इन दोनों का सेम ही रखना है नीचे ऊपर, ताकि आपका ठीक बन पाए। यहाँ पे अगर आपका चार है तो यहाँ पे भी दो चार छः इसी हिसाब से चलना चाहिए, क्योंकि ये मैच होना चाहिए आपका। तो पहले लेवल की सेल देखोगे तो दो हज़ार यूनिट, दो सौ यूनिट बेचोगे बीस के हिसाब से तो चार, ये यहाँ आएगा तो ये यहाँ बनेगा, ठीक है ना। आ, ये ट्राई करें क्या? यस बन तो रहा है, चलो छोड़ो बाद में देखेंगे। ये बनेगा। सर पुराने वाले टीसी की बात करते हैं हम, पुराने वाले हम टीसी की अगर बात करें तो पुराने वाला जो एफसी था वो तो ये रहा, that is FC. Sir ऐसे क्यों? सर पहले एफसी जो था ना वो एफसी था सर पाँच हजार, तो पाँच हजार की बात करें तो आठ और यहाँ कहीं बीच में आएगा पाँच हजार, ठीक है। इसके बाद हम टीसी की बात करें, पुराने वाले टीसी की बात करें तो पुराना वाला टीसी जो रहेगा वो भी यहीं से चलेगा। ये चला हमारा पुराने वाला टीसी, ये ओल्ड वाले हैं, ठीक है। ये हमारा टीसी है और ये हमारा सेल्स है, ठीक है। सर इन दोनों ने आपस में कट कर दिया, सर आपने ध्यान नहीं दिया। बिल्कुल सर, ये है हमारा break even पॉइंट। तो देखिए break even पॉइंट हमारा पुराने वाले की बात करें तो पुराने वाले का break even पॉइंट आया था हमारा क्या सर, break even पॉइंट आया था दस हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा तो आपका दस हज़ार, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं दस हज़ार के आसपास ही आ रहा है। अगर आप देखें तो ये बारह हज़ार है, थोड़ा सा गड़बड़ा गया, ये ऐसे होना चाहिए, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, कोई बात नहीं। ये दस हज़ार पे ही काट रहा है, ये दस हज़ार रुपये पे ही काटा जा रहा है।
चार आठ बारह, बारह से नीचे थोड़ा सा दस आएगा, ठीक है ना। ये दस हज़ार पे काटा जा रहा है। क्लीन, क्लीन कर देता हूँ थोड़ा भाई, आप बोलोगे सर कितना गंदा गंदा कर दिया है, पहले ही अच्छा दिख रहा था। ओहो, इसको भी हटा देते हैं। ओ माय गॉड, पूरा ही हट गया। तो वैसे भी बन रहा है हमारा, तो पूरा हट गया। यहीं पे कर दे, नहीं सर वही रहने दो, ठीक है। ये लीजिए, कहाँ छुप गए, इसको बैक में ले जाना पड़ेगा। Move top layer, bottom layer, previous layer, नहीं आया क्योंकि वो इसके पीछे चला गया। हाँ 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 हाँ, चलो कोई नहीं, किसी से तो अब हो गया, हाँ ये हो गया, ठीक है। यहाँ पे थे हम, इसे मिटा देते हैं, ठीक है। ये अच्छा नहीं लग रहा, ये गंदा गंदा कर रहा है। ये लो जी, मिटा दिया मैंने, अब साफ साफ है। अब न्यू break even point की बात करते हैं। न्यू break even point हमारा नौ हज़ार रुपये हो गया, तो नौ हज़ार होने का मतलब सर यहाँ पे हमारा ध्यान से देखोगे अगर बिल्कुल, तो एक तो टोटल कॉस्ट थोड़ा नीचे शिफ्ट हो गया है। टोटल कॉस्ट देखोगे थोड़ा नीचे शिफ्ट हुआ, पहले टोटल कॉस्ट ऊपर था, अब टोटल कॉस्ट कहाँ शिफ्ट हो गया, थोड़ा नीचे। सेम देखोगे सर फिक्स कॉस्ट भी नीचे शिफ्ट हो गया है कि नहीं। और अगर मैं बात करूं, थोड़ी और थिकनेस बढ़ा देते हैं, ठीक है, टोटल कॉस्ट और सर ये, ओहो कोई परेशानी, इसकी वजह से हमारा सेल्स सेल्स में फर्क नहीं पड़ा सर, सेल्स वही है। इसकी वजह से देखिएगा आपका सेल्स यहाँ पे आके टकराया है, तो ये बनेगा न्यू break even पॉइंट। ये प्रूव करना था sir, new break even point. और ये देखेंगे ना तो ये 9000 के आसपास ही आएगा, यानी ये जो है कहीं ना कहीं यहाँ जाएगा, जो कि सेल्स आपका डिनोट कर रहा होगा 9000, और यूनिट के टर्म्स में अगर बात करोगे तो यहाँ पे है जो कि 500 600 जो भी आए कुछ यूनिट आएगा। तो हमें बताना था ये वाला कौन सा break even पॉइंट है, ये पहले वाला, ये तो था ओल्ड वाला और ये न्यू। तो सर क्या फ़र्क पड़ा? सर इसकी वजह से हमें प्रूव करना था कि हमारे टोटल कॉस्ट भी नीचे शिफ्ट हो रहा है और फिक्स कॉस्ट भी नीचे शिफ्ट हो रहा है, जिसकी वजह से न्यू break even पॉइंट ये आ गया। कोई डाउट? पहला क्वेश्चन डन। चले दूसरे क्वेश्चन पे। यस सर, दूसरा क्वेश्चन कहता है decrease in variable cost. Sir variable cost में डिक्रीज हो जाए कितने परसेंट सर? दस परसेंट। तो मैं यहाँ पे आंसर निकाल लें, वहाँ चार्ट समझ लेंगे। पॉइंट नंबर बी, तो सर अगर वेरिएबल कॉस्ट में आप डिक्रीज करोगे ना तो आपका जो सेल्स था सर वो सेल्स तो आपका बीस हजार है, और वेरिएबल कॉस्ट पहले कितना था सर? दस हजार। तो वेरिएबल कॉस्ट डिक्रीज हो जाएगा कितने परसेंट सर? दस परसेंट डिक्रीज होगा, तो दस परसेंट यानी एक हज़ार, तो ये नौ हज़ार बचेगा। कॉन्ट्री न्यू आ जाएगा सर, कॉन्ट्री आ गया ग्यारह हज़ार, तो न्यू भी break even पॉइंट भी आ जाएगा सर। break even पॉइंट क्या आता है हमारा? पहले तो पीवीआर निकाल लो सर। पीवीआर क्या होगा? कंट्रीब्यूशन ग्यारह हज़ार डिवाइडेड बाई बीस हज़ार रुपये सेल्स है इंटू में हंड्रेड, तो ग्यारह हज़ार डिवाइडेड बाई बीस हज़ार इंटू में हंड्रेड। बस चैप्टर में ज़्यादा जान बचानी कुछ बस क्वेश्चन करने। पचपन परसेंट आ गया हमारा ये। तो यहाँ पे देखा जाए तो सर पाँच हज़ार फिक्स कॉस्ट में बदलाव तो है नहीं, divided by point five five लेंगे, पाँच हज़ार divided by point five five, तो ये आ गया सर नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो का break even point, nine zero nine zero का break even पॉइंट। ठीक है, चलिए इसका चार्ट देख लेते हैं। ये याद रखिएगा आप, nine zero nine zero break even point है। ये देखिए आपका सी के लिए था, ये ये सेकंड पार्ट के लिए है। Nine zero nine zero new break even point, और एक वीसी हमारा आ गया था नौ हज़ार रुपये। अब देखिए एफसी पे कोई फर्क नहीं पड़ा, अब ध्यान दीजिएगा, ये हमारा एक्स है, ठीक है, इसे डिलीट करते हैं, नॉर्मल ले लेते हैं पहले तो।
ये एक्स हो गया और ये वाई हो गया। नॉर्मली जो आप करते हैं, मैं इसी के ऊपर ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ बस। इसके बाद सर सेल्स जो है वो यूं गया, ये सेल्स है, ठीक है ना। ये क्या है सर? सर ये जो है वो सेल्स है। अब पहले जो फिक्स कॉस्ट था और इनफैक्ट अब भी फिक्स कॉस्ट है, ये फिक्स कॉस्ट है, और फिक्स कॉस्ट में बदलाव तो हुआ नहीं ना। फिक्स कॉस्ट तो पहले भी देखो, फिक्स कॉस्ट जो लिया है अभी भी स्टिल मैंने कितना लिया हुआ है, पाँच हज़ार, तो इसमें चेंज तो हुआ ही नहीं है, तो फिक्स कॉस्ट पहले भी वही था। अब बात करते हैं टीसी में चेंज हो गया सर। सर टीसी जब फिक्स कॉस्ट नहीं बदला तो टीसी क्यों? टीसी इसलिए बदल गया क्योंकि टीसी होता है फिक्स कॉस्ट और वीसी दोनों को ऐड करने के बाद आता है टीसी। तो आपका जब वीसी नीचे डाउन होगा तो ऑब्वियस सी बात है आपका टीसी भी क्या चला जाएगा, डाउन चला जाएगा। तो आप ध्यान से देखिए आपका जो टीसी का लाइन है ना, न्यू वाले की मैं बात कर रहा हूँ, न्यू वाले में टीसी की लाइन बताऊँ ना तो यहाँ से स्टार्ट तो हुआ लेकिन धीरे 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 नीचे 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 थोड़ा सा नीचे आता गया, ठीक है ना। और पहले ये था, तो इसकी वजह से क्या हुआ देखो, आप ध्यान से देखना, पहले हम इतने पार्ट का प्रॉफिट कमाया करते थे क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट ज़्यादा था, ये पार्ट प्रॉफिट का था। लेकिन जैसे ही मेरा टीसी डाउनफॉल हुआ ना, जैसे ही मेरा टीसी क्या हुआ सर, डाउनफॉल में गया, तो मेरा प्रॉफिट ना ये थोड़ा सा एरिया क्या हुआ, बढ़ गया, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया हमारा बढ़ा है प्रॉफिट। तो इंक्रीमेंटल प्रॉफिट कह लो या फिर लिखा हुआ है आपके सामने ये एडिशनल प्रॉफिट कह लो। अच्छा मैंने दूसरा ले लिया, कोई बात नहीं। ये क्या है भाई, ओके ये बढ़िया है। तो ये वाला एरिया ये तो बहुत ज़्यादा हो गया, चलिए ये वाला जो एरिया है ना ये थ्री डी इफेक्ट दे रहा है, तो ये तो ये एक्स्ट्रा प्रॉफिट है। ये वाला जो एरिया है वो एक्स्ट्रा प्रॉफिट है। ओके इसमें भी ऑप्शन है, पता नहीं क्या आ गया ये तो, चलो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते। ये एरिया एक्स्ट्रा प्रॉफिट है, ये है एक्स्ट्रा।
जिसको नाम दिया एडिशनल। तो यहाँ पे बस ये बताना था। और न्यू break even point भी देखो शिफ्ट हो गया, पहले यहाँ पे था न्यू break even point और कॉस्ट जल्दी से रिकवरी हो गया तो न्यू break even point ये हो गया। तो सर ये फिक्स कॉस्ट, ये वेरिएबल कॉस्ट, यहाँ से यहाँ ओल्ड वाला वेरिएबल कॉस्ट, और अगर ऊपर चले जाएँगे तो यहाँ से यहाँ कौन से वाला हो जाएगा, न्यू वाला वेरिएबल कॉस्ट हो जाएगा। तो यहाँ दे दिया ना इसने न्यू को टू कॉस्ट लाइन। तो बस आपको यही प्रूफ करना था इसके अंदर। तो देखिए दो क्वेश्चन मैंने कर दिए हैं, फर्स्ट मैंने कर दिया, यस सर, सेकंड मैंने कर दिया, थर्ड ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस पे मैंने पहले डिस्कस भी किया है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और इंक्रीज इन सेल्स वॉल्यूम ये आप करेंगे, ठीक है, नहीं तो फिर मैं अगली क्लास में आपको ये समझाऊँगा। तो ये दे दिया है मैंने, बाकी पीडीएफ नोट्स भी आपको मिल जाएँगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नोट कर लीजिए अच्छे से इसको।